राजस्थान के मुख्यमंत्री भजन लाल शर्मा ने पेपर लीक मामले की जांच एसआईटी से कराने का निर्णय लिया है। जब बीजेपी विपक्ष में थी, तब अशोक गहलोत से सीबीआई से जांच कराने की मांग की थी और मांग को लेकर बीजेपी विधायकों ने विधानसभा में जमकर हंगामा भी किया था। बीजेपी के तत्कालीन प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया, किरोड़ी लाल मीणा और केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने उस समय कहा था कि राजस्थान में बीजेपी की सरकार बनने पर पेपर लीक मामले की जांच सीबीआई से कराएगी जरूर। इन नेताओं का आरोप था कि पेपर लीक में मुख्यमंत्री कार्यालय के अधिकारियों से लेकर मंत्री तक शामिल हैं। शुक्रवार को शपथ लेने के बाद सीएम भजनलाल शर्मा ने मुख्यमंत्री कार्यालय में बुलाई गई अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में पेपर लीक की जांच एसआईटी से कराने की घोषणा कर दी है। राजस्थान के सियासी जानकारों का कहना है कि भजनलाल शर्मा भले ही पहली बार सीएम बने हों, लेकिन उन्होंने पेपर लीक मामले की जांच फिलहाल सीबीआई से नहीं कराने का निर्णय लेकर अपने सियासी विरोधियों को जोर का झटका धीरे से दिया है। किरोड़ी लाल मीणा, सतीश पूनिया और गजेंद्र सिंह शेखावत की मांग को तत्कालिक रूप से एक तरह से खारिज कर दिया है। गहलोत सरकार के शासन में रीट भर्ती परीक्षा से लेकर अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के करीब सत्रह पेपर लीक हुए, ऐसे आरोप बीजेपी लगाती रही है। सतीश पूनिया का कहना है कि बीजेपी की सरकार बनते ही पहला काम सीबीआई से कराने का होगा, लेकिन सीएम भजन लाल शर्मा ने ऐसा नहीं किया। उस समय के सीएम अशोक गहलोत ने पेपर लीक की सीबीआई जांच कराने की मांग को खारिज कर दी थी। गहलोत का कहना है कि सीबीआई से जांच कराने का मतलब है बेरोजगार युवकों के साथ अन्याय। उनका कहना था कि मामला लंबा चलेगा, इससे रीट के करीब चालीस हजार से ज्यादा पद अटक जाएंगे। गहलोत ने कहा था कि हम नकल रोकने के लिए कानून बनाएंगे और ऐसा किया भी, लेकिन सियासी जानकारों के मुताबिक बीजेपी सीबीआई जांच कराने की मांग को एक तरह से मुकर गई है। सियासी जानकारों का कहना है कि एसआईटी से कराने का मतलब जांच ठंडे बस्ते में जाना, क्योंकि पहले ही राज्य सरकार की एजेंसी sog पेपर लीक मामले की जांच कर रही है।